सलाम नमस्ते दोस्तों, क्या हाल है। मैं हूं sahidul Alam और आप देख रहे हैं bideshi Bandhu. तो चलिए शुरू करते हैं। ऐसा मान लीजिए साल 2010 चल रहा है, देश की सबसे बड़ी सुपरस्टार है सलमान खान। उनकी फिल्म देखने के लिए लाइन लगी है और उस लाइन को मैनेज करने के लिए पुलिस लगी हुई है। बड़ी मुश्किल से अपने टिकट खरीदा, सिंगल स्क्रीन थिएटर में घुसे, सीट पर जाके बैठे, फिल्म हुई शुरू और फिल्म का नाम है दबंग। और जैसे ही फिल्म में चुलबुल पांडे की पहली झलक दिखी तो लोग सीटों में उछल कूद करने लगे। तालियां और चीटियों से पूरा हॉल गूंज उठा। चुलबुल पांडे की एक एक मुक्के पर, चुलबुल पांडे की एक एक डायलॉग पर जनता पगला गए। और चुलबुल पांडे भाई भी हल्का हाथ नहीं रख रही है, एक की बात एक लगा रही है, इतने सेहत कर रही है कि समझ में नहीं आ रहा है सास कहाँ से लू और पादे कहाँ से। पेल कम रही है और घसीट ज्यादा रही है। अगर आप सलमान खान की ये फिल्म देखे हैं तो आप लकी है, अगर आप नहीं देखा तो जायसवाल का बैटिंग देख लीजिएगा। जायसवाल का बारी बिल्कुल वैसा ही था, समझ लो सेम चीज है भाई, सेम चीज। चुलबुल पांडे के रूप में आ गया जायसवाल। पूरा राजकोट का चिल्ला चिल्ला कर गला बैठ गया होगा, ताली इतनी मारी होगी कि हाथ की रेखाएं लाल हो गया होगा। चुलबुल पांडे की तरह जायसवाल भाई ने भी पेला कम और घसीटा ज्यादा है। और उसके बाद भाई गेंदबाजों ने जो बेसबॉल का बत्ती बनाकर इंग्लैंडियों को पिला दी, भाई मजा आ गया, ओहो आनंद आ गया देखकर। अगर आपको भी मजा आ गया तो Sarfaraz Khan के बारे में दो शब्द कमेंट बॉक्स में लिखना। और पूरे दिन का खेल आइए आपको बताते हैं। वीडियो पसंद आए तो चैनल को सब्सक्राइब करना और वीडियो को लाइक करना। आइए देखते हैं, मजा आएगा। दोस्तों दिन शुरू हुआ, Shubman Gill को तो चलो साइड में रख दो, Kuldeep Yadav को भी आउट नहीं किया जा रहा इंग्लैंड की ओर से। इंग्लैंड की हालत इतनी खराब थी कि Kuldeep Yadav ने अपना इंटरनेशनल टेस्ट मैच में पहला छक्का मार दिया और 27 रन बनाकर आउट हो गए। लेकिन हमारा दिन का सबसे पहला झटका था Shubman Gill का विकेट, जो बहुत बढ़िया 91 रन बनाकर लगातार अच्छी खेल रहे थे। Shubman Gill अपना दूसरी टेस्ट मैच की दूसरी सेंचुरी की तरफ बढ़ रहे थे, लेकिन अचानक रन आउट हो गया। पहले Sarfaraz Khan और अब Shubman Gill, इन दोनों की रन आउट ने हमारा दिल ही तोड़ दिया। लेकिन इस टूटे दिल की भरपाई यशस्वी भैया ने कर दी Sarfaraz Khan के साथ मिलकर। पहले तो इन दोनों ने यह श्योर किया कि भारत अब और कोई विकेट नहीं गंवाएगा। लंच तक इंडिया का स्कोर था 314, चार विकेट के नुकसान के बाद। जायसवाल अपनी डेढ़ रन से सिर्फ एक रन दूर था, जबकि Sarfaraz Khan ने रन बनाए थे 22। उसके बाद ये दोनों ही बल्लेबाज एकदम से फरारी की स्पीड पकड़ ली। दोनों ने मिलकर छह ओवर के अंदर 51 रन बनाए। ड्रेसिंग रूम की तरफ से यह बात क्लियर कर दिया गया था कि जल्दी ही डिक्लेयर किया जाएगा, क्योंकि लीड ऑलरेडी 500 के करीब हो गया था। लेकिन दोनों ही बल्लेबाज अपने अपने माइलस्टोन के पास पहुंचकर थोड़ा सा धीमी हो गया। Sarfaraz Khan की हाफ सेंचुरी होने वाली थी और जायसवाल का दोहरे शतक होने वाला था। पहले Sarfaraz Khan ने अपना अर्धशतक पूरा किया और उसके बाद जायसवाल भाई ने दोहरे शतक पूरा कर लिया। और Sarfaraz Khan ऐसे चौथे भारतीय बन गए जिन्होंने अपना डेब्यू मैच की दोनों ही इनिंग्स में अर्धशतक या उससे ज्यादा रन बनाए। लेकिन दिन की महफिल तो यशस्वी भैया ने ही लूटी।
जिन्होंने इस सीरीज में दूसरी बार दोहरे शतक लगाए। इसी बीच इन्होंने 12 छक्के भी लगाया, जो इंटरनेशनल टेस्ट मैच Cricket में सबसे ज्यादा है। दोनों ने ही अपना अपना माइलस्टोन पूरे करते ही इंग्लैंड को रगड़ना शुरू कर दिया। हमें तो मजा आ रहा था, लेकिन Rohit Sharma 430 रन पर डिक्लेयर कर दी और इंग्लैंड को टारगेट मिला जीतने के लिए 557। चाय के बाद भी हमारा दबदबा कायम रहा, लेकिन हमारे लिए सबसे बड़ी खुशी की बात जो थी वो थी आर अश्विन। अपनी मम्मी की खराब तबीयत की वजह से उन्होंने तीसरे दिन का खेल मिस किया। अश्विन भैया ने चेन्नई से राजकोट तक एक प्राइवेट प्लेन से पहुंचा, जो चाय वाले सत्रों में खेलने भी उतरा। जैसे कि दोस्तों आप लोगों को मालूम है, अश्विन अन्ना ने तीसरे दिन का खेल मिस किया था, लेकिन फिर भी अंपायर ने उनको अलाउ किया। अंपायर ने उनको गेंदबाजी करने की भी इजाजत दे दी, लेकिन उनकी गेंदबाजी की जरूरत ही नहीं पड़ी। पहले बारी में बेहद कम गेंदबाजी करने वाला जाडेजा भैया को इस बार Rohit Sharma ने ज्यादा गेंदबाजी दी। 50 रन तक आते आते इंग्लैंड की आधी बारी जा चुकी थी, बल्कि 6 विकेट गिर चुका था। बेन स्टोक्स भी 50 की रन पर आउट हो गए। और इस मैच में रोमांच सिर्फ इस बात का है कि मैच क्या पांचवा दिन तक जाएगा या इंग्लैंड चौथे दिन ही सिमट जाएगा। लगता है कुलदीप भैया को किसी बात की जल्दी थी, वो इस मैच को कल तक घसीटना ही नहीं चाहते थे। 50 की रन पर Kuldeep Yadav ने इंग्लैंड की और एक विकेट गिराकर 7 पर 50 कर दिया इंग्लैंड की कुल स्कोर। बेन फोक्स ने हार्डली के साथ मिलकर थोड़ा बहुत कोशिश जरूर किया। जाडेजा ने सेंचुरी के बाद विकेट का पंजा भी ले लिया। 2 दिन में 2000 किलोमीटर सफर करने वाला अश्विन को भी विकेट मिला और इंग्लैंड वाले 122 पर ऑल आउट हो गया। और भारत ने तीसरा टेस्ट में 434 रन से जीत लिया। लाइव हो गया हमारा जिंगा लाला। टीम इंडिया ने 5 टेस्ट मैच की सीरीज में 2-1 से बढ़त ले ली। इंग्लैंड वाले की कुछ भिंडी रोना भी शुरू हो गया, वो खुद अपना टीम को लेकर। इसी के साथ आप लोगों से विदा लेते हैं, फिर मिलेंगे। जय हिंद।